Hello friends, welcome to my channel IGNOU assignment Guru. So आज की इस वीडियो में हम दो इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जो है बात करने वाले हैं, जो कि होने वाले हैं आपके SEPTEMBER EXAM से रिलेटेड। सो पहली चीज़ तो है आपका कि आप जो है Exam Centre किस तरह चेंज कर पाएंगे। ये जो है क्वेश्चन बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने कमेंट बॉक्स में उनसे पूछा था। एंड जो सेकंड टॉपिक है वो ये है कि आपके जो भी बैक के Exam रह गए थे या फिर कोई आपका लेफ्ट ओवर कोर्स था या फिर प्रीवियस ईयर के आपके कोई Exam रह गए थे। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आप 2nd Year में थे और आपका अब जो है थर्ड ईयर फाइनल ईयर है, आपके 2nd Year कोई Exam रह गया था, 1st Year को कोई Exam रह गया था, सो वो जो है आप दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे अपने SEPTEMBER EXAM में। सो उसी के बारे में जो है हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। सो फ्रेंड, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं आपके Exam फॉर्म के बारे में। सो Exam फॉर्म जब भी आपने भरा था तो उसके अंदर जो है आपने अपना एग्जामिनेशन सेंटर जो है चूज किया होगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ, अभी के लिए IGNOU का ऐसा कोई भी अपडेट नहीं है कि जहां से आप अपना Exam Centre चेंज कर पाएं। यस, मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ, कोई भी ऑप्शन IGNOU ने अभी आपको नहीं दिया है कि आप किसी भी तरह से अपना Exam Centre जो है चेंज कर सकते हैं। आपको तीन ऑप्शन दिए गए थे जब भी आपने अपना Exam फॉर्म भरा था अपना Exam Centre चूज करने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, सो आप Exam फॉर्म जब भी ओपन करेंगे तो नीचे देखिए एक पॉइंट लिखा होता है आपका, मैं आपको दिखाता हूँ चेंज ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर, जो कि शायद इसी साल आया था आपका। सो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया गया था कि आप जो है अपना Exam Centre बाद में चेंज कर सकते हैं। Exam Centre चेंज करने के लिए आपको एक ऑनलाइन पोर्टल जो है ओपन किया जाएगा, जो कि आपका 1 मई से लेकर 5 मई तक का होगा। सो ऐसा बोला गया था बट ऐसा हो नहीं पाया था। इस चीज का रीजन क्या है आप सभी को पता होगा, कोविड नाइनटीन। सो इस मई, मई के मंथ तक तो आपका कोविड नाइनटीन शुरू हो ही गया था। सो उस टाइम पे तो ये भी नहीं लग रहा था कि Exam हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। सो ऑनलाइन पोर्टल ओपन करने का, एग्जामिनेशन सेंटर को चेंज करने का कोई पॉइंट था ही नहीं। सो अब जो कंडीशन ये है कि आपको रिसेंटली बताया गया है कि 17 SEPTEMBER से आपके जो है Exam कंडक्ट करवाए जाएंगे। सो स्टूडेंट्स के मन में अब यही डाउट है कि वो अपना Exam Centre चेंज करना चाहते हैं, बट कोई भी IGNOU ने अभी तक ऑप्शन प्रोवाइड नहीं कराया है। अभी जो है मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज की डेट में आपको बता देता हूँ। सो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं 3 SEPTEMBER है आज। सो अभी तक के लिए IGNOU का Exam Centre चेंज करने का कोई भी ऑप्शन या कोई भी ऑनलाइन पोर्टल नहीं है। अगर इन फ्यूचर IGNOU कोई आशा आपको चांस देता है या फिर कोई ऑनलाइन पोर्टल IGNOU ओपन करता है तो उसके बारे में आपको फ्यूचर में अगर कुछ होता है तो उसके बारे में आपको वीडियो बना के बता दूंगा। बट अभी के लिए जो भी स्टूडेंट पूछ रहे थे कि क्या वो अपना Exam Centre चेंज कर सकते हैं, सो उसका आंसर है नहीं। अभी के लिए आप जो है अपना Exam Centre बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते हैं। एंड साथ ही जो भी रिसेंट आपकी डेट शीट आई थी, कल ही आई है, 2 SEPTEMBER को आपकी डेट शीट आई है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर आपने नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो है एक आपका पॉइंट लिखा हुआ था, फोर्थ पॉइंट।
जिसको आप पढ़ के देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये जो है आपके बारे में लिखा हुआ है, आपके Exam Centre के बारे में। तो यहाँ पे लिखा हुआ है इन व्यू ऑफ आपका जो कोविड नाइन्टीन का भी सिनेरियो चल रहा है across the country, some students may not get the desired examination center. तो साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है कि जिन स्टूडेंट ने अपना डिजायर्ड Exam Centre चूज किया था मे बी उनको वो ना मिल पाए, वो यूनिवर्सिटी अपनी तरफ से पूरा ट्राई करेंगे कि उनको जो है नियर बाय अपना Exam Centre जो है दिया जाए। सो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे नीचे जो आप सेवन्थ पॉइंट पढ़ेंगे उसके अंदर भी देखिए Exam Centre से रिलेटेड आपका लिखा हुआ है कि लास्ट मिनट पे जो है आपका Exam Centre भी चेंज किया जा सकता है कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन के या फिर किसी और रीजन की वजह से। सो यहाँ पे भी देखिए आपका साफ साफ लिखा हुआ है कि आपके Exam Centre चेंज होने के चांसेस जो है बहुत ज्यादा है। ये दो पॉइंट जो है आप पढ़ सकते हैं, seven point and fourth point. So आप जो इनको ध्यान से पढ़ सकते हैं, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डेट शीट का वहां जाके जो ओपन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स आई होप अब जो है आपको समझ में आ गया होगा कि अभी के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं है आपका Exam Centre चेंज करने का। एंड हम फ्यूचर की बात करें तो मे बी हाँ IGNOU फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस है कि IGNOU आपको ऑप्शन देगा आपके Exam Centre चेंज करने का या नहीं देगा। सो उसके लिए अगर कोई भी अपडेट आएगा तो मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। सो मेक श्योर आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। बट अभी के लिए चांसेस कम ही है कि आएगा। अभी के लिए तो ये भी नहीं पता है कि आपको Exam Centre जो आपने चूज किया था वो मिलेगा नहीं मिलेगा, या कोविड नाइन्टीन की वजह से क्या होगा। बिकॉज पहले तो आपके नॉर्मल वो Exam जो होते थे उसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के सारे स्टूडेंट्स आते थे एंड आपको जो Exam Centre आपको लोड किया जाता था। अब तो ये भी नहीं पता है कौन से कॉलेजेस खुले होंगे, कौन से कॉलेजेस में परमिशन मिलेंगी IGNOU को Exam देने के लिए, कौन से में नहीं, टीचर्स का क्या होगा, अभी सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करनी है, कितनी दूरी पे स्टूडेंट दो मीटर की दूरी जो है आपको फॉलो करनी है, एक बेंच छोड़ के बिठाया जाएगा। तो उसके हिसाब से IGNOU को भी काफी ज्यादा चीजें जो है देखनी होंगी, उसके बाद ही आपका जो है Exam Centre आपको अलॉट करके दिया जाएगा। सो अभी के लिए हम हॉल टिकट का वेट करते हैं, जैसे हॉल टिकट आएंगे सो उसके लिए मैं आपको इन्फॉर्म करके बता दूं। अभी के लिए हॉल टिकट नहीं आई है, सिर्फ और सिर्फ डेट शीट ही आई। सो फ्रेंड चलिए अब हम बात कर लेते हैं जो कि आपकी सेकंड पॉइंट था कि आप सभी के जो भी बैक के Exam है वो जो है आप दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे। सो उसका आंसर है येस। तो चलिए ये जो है IGNOU का एक अपडेट ओपन किया हुआ है मैंने, तो चलिए मैं आपको अपडेट के बारे में थोड़ा सा बताया था। तीस तारीख को जो है ये आपका नोटिस आया था, नोटिफिकेशन आया था IGNOU की साइट पे, जिसमें से हम जो है पांचवा पॉइंट जो है आज रीड करने वाले हैं। सो देखिए आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते होंगे हाईलाइटेड फिफ्थ पॉइंट जो है हम पढ़ने वाले हैं। सो इस फिफ्थ पॉइंट में जो है लिखा हुआ है for students of final year या फिर semester who will appearing for examination in September, they can also take examination of left over courses, papers of previous year या फिर semesters. तो साफ साफ IGNOU ने ऐसा कहा है कि अगर आपने अपना Exam फॉर्म फिल किया होगा, मान लीजिए आप थर्ड ईयर के अपना Exam देने जा रहे हैं, आपका फाइनल ईयर है, थर्ड ईयर नहीं फाइनल ईयर है आपका, जिसके आप जो है Exam देने जा रहे हैं, चाहे आपका कोई सा प्रोग्राम हो IGNOU में, उसका अगर आप Exam देने जा रहे हैं, बट आपका जो है बैक का पेपर रह गया था, मान लीजिए आपका फर्स्ट ईयर का या फिर सेकंड ईयर, कोई सा भी ईयर हो सकता है, आपका उसका Exam रह गया था, या तो आप उसे पास नहीं कर पाए थे या फिर आपने जो है उसको स्किप कर दिया था या कोई भी रीजन हो सकता है, तो उसकी वजह से वो आपका कोर्स रह गया था, ठीक है। तो आप जो है अगर आपने उसका एग्जाम फॉर्म भरा होगा, जो भी आपका जून का एग्जाम फॉर्म आपने भरा होगा उसके लिए आपने फी पे की होगी, तो उसका जो है आप एग्जाम सितंबर में दे पाएंगे, बिल्कुल दे पाएंगे। सो याद रखिएगा जो भी आपके सितंबर के फाइनल ईयर के एग्जाम होने वाले हैं, अगर आपने उसके कोई भी बैक का भी एग्जाम रह गया था, आपने उसका एग्जाम फॉर्म भरा था जून में जो भी आपके एग्जाम होने वाले थे, सो वो जो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे अपना सितंबर में। एंड ये जो सेम एप्लीकेबल होता है जिनके भी एग्जाम दिसंबर में भी होने वाले हैं। बट आज की इस वीडियो में हम सितंबर एग्जाम की बात कर रहे हैं तो उसके बारे में बात कर लें। नीचे भी आप पढ़ सकते हैं कि जो भी आपने एग्जाम फॉर्म में भरा होगा अपने यूजी या फिर पीजी कोर्सेज के लिए जो भी आपके सितंबर में होने वाले हैं, सो आप जो है एलिजिबल होंगे अपीयरिंग इन द एग्जामिनेशन। सो जो सा भी आपका लेफ्ट ओवर कोर्स है, प्रीवियस ईयर का कोर्स का पेपर रह गया था, आपने जून के जो है एग्जाम फॉर्म में उसके लिए भरा था, यानी कि आप ये मान के चलिए जो से ही पेपर आपने एग्जाम फॉर्म में भरे हैं उन सभी के एग्जाम जो है आपके सितंबर के मंथ में कंडक्ट होने वाले हैं। सो आई होप अब जो आपको पता चल गया होगा कि आप जो है बैक के पेपर भी अपने दे पाएंगे सितंबर में, एंड साथ ही एग्जाम, एग्जाम सेंटर चेंज करने के लिए आपको कोई भी ऑप्शन जो है अभी के लिए नहीं दिया गया है।